लोग यहां वाटरफॉल में लुफ्त उठाते हैं प्राकर्दिक हरियाली और ये गगन चुम्भी परवत माला अति मनमुहक है उत्राखन में इस्थित मसूरी को पहाडों की रानी भी कहा जाता है दूर दूर से तथा देश विदेश से आई लोग यहां की सुन्दरता तथा मनमुहक प्रकर्दि का आनद उठाते हैं की यहां है कर दो प्रवार्ट जान जाथ जान जान अब हमने अपनी यमनूत्री की आत्रा आगे के लिए प्रारंब किये है यहां से यमनूत्री 127 किलो मीटर बर है यहां का मौसम और सौंदर्य बहुत ही सुहाना है यहां मौसम साफ होने पर दूर दूर से बरफ के पहाडों को देखा जा सकता है तथा विशेस आनंद प्राप्त होता है उचे उचे पहाडों के वीच में ये घुमावदार सडके लहराती हुई नागिन जैसी लगती है जैसे जैसे हम उपर जा रहे हैं यहां का नजारा और भी खूब सूरत होता जा रहा है साथ में चल रही यमना की कलकल गरती धारा और यमना की ध्वनी हिर्दय को आनदित कर रही है उपर जाती ही यहां का मौसम भी बदल जाता है दिन में सुनहेरी ठंड होती है और शाम होती ही तथा रात को कड़क ठंड हो जाती है हमें भारी गर्मी कपड़े पहनने पड़ते हैं 2013 में आई तरास्ती ने यहां सब कुछ तहस नहस कर दिया किन्तु उसके बाद से यहां की सरकार ने बड़ी तेजी से चारोल हम की यात्रा के लिए अनेक सुधार किये जगा जगा पुल बन रहे हैं नई सड़के तयार हो रही है अधा अब हम मैन बाग, लाखा मंडल, चक्राता, बरकोट, स्यानी चटी, फूल चटी और हन्वान चटी होते हुए शाम को ज़ान की चटी पहुँच जाते है हरिद्वार से 245 किलो मीटर की दूरी तै करके हम ज़ान की चटी पहुँचते है शिव शंकर भोले भाले तुम को लाको प्रणाव सास की आवन जावन मेरी त्रटी है बस तेरा नाम मैं अवगूणी हूँ, उगूण सागर आया हूँ मैं तेरे दाम शिव शंकर भोले भाले तुम को मेरा प्रणाव ये शिव शंकर बोले भाले तुमकु मेरा प्रणाव तू निर्बल का बल है भोले तू ही निर्धन का धन है तू निर्धन का बल है तू ग्यानी के ग्यान का धरपन तेरा तुझे सब अरपन है तेरा तुझे सब अरपन है रिशी मुनी करते गुनगान चपते है बस तेरा नाँ ए शिव शंकर बोले भाले तुमको लागो प्रणाव ए शिव शंकर बोले भाले तुमको मेरा प्रणाव वागी रत में तुझे को जब कर रापे रूख उपच्णाव प्रणाव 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 कर दाट